सब्सक्राइब करके आया हूं और आपने देखा 22 जैसे सुभे हमने देखा था मैंने आपको बताया था जेए एडवांस के दो क्वेश्चन वापस से आया पर बहुत पहले साल के रहे 2007 का एक क्वेश्चन अभी आया मगर क्यालकुलेशन बहुत डिमांडिंग थी मेरे साब स सबसे टफेस्ट मैथमाटिक्स का शिफ्ट था जरी असब बिल्कुल आप सही बोला है मेरी एक स्टुएंट है जिसके मैट काफी स्टॉंग है अने के जितने भी उसने मॉक टेस्ट दिये हमेशा उसके मार्क एक्टी के अवब आते थे लेकिन आज अभी पेपर के बाद ज इसका मैट सबसे जादे स्टॉंग है वह जब यहां तक टेच कर पा रहा है तो और स्टुएंट की तो सर मैं क्या ही बात करूं और कई सारी स्टुएंट से बात भी तो वह तो यह करते कि सर मैट्स में तो 6 यह साथ ही मेरे सई होंगे अब दोस्तों मतलब अब क्या करें हम हो गया रहा हम लोग तो मतलब इन सब सिचुएशन पर मतलब वही लाइट मूट करने के लिए हासी सकते हैं और क्या करें बड़ यार मेरा यह मानना है दोस्तों कि यह जो शिफ्ट है जो हमारी प्रेडिक्शन था बिल्कुल स्पॉट ऑन है सर यह वाले जो शिफ्ट है चुका है अब आगे और ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आएगा अब यहां से थोड़ा सा नीचे लेवल जाना चाहिए सर मेरे इसाब से केमिस्ट्री के अंदर सर क्या ओपिन है केमिस्ट्री में वही सेम ट्रेंड चल रहा है कि पीसी की कोईशन बहुत ही कम पूचे गया है लेकिन जो भी पूचे गया है उनमें कैल्कुलेशन रिलेटिवली काफी ज्यादा हो रही है इंपक्ट वापस से हम जब देख रहे थे इस बार आप खुद देखिए पहले फिजिक सॉल वह फिर मैट सॉल वहा और क्या करने थे लास्ट में मतलब इवन आप क्यों करने थे कि सर केमिश्टी का पेपर में कुछ क्वेशन तो ऐसे थे जो समझ भी नहीं आ रहे थे मतलब अब धीरे-धीरे ऐसा फील हो रहा है कि जो जेए मेंस का लेवल है वो अब इंक्रीज कर चुका है और पिजेक्स का पेपर काफे रिलिवेंट लग रहा था जेए मेंस के 26 सब्सक्राइब हमारे पूरी टीप की तो मेरा यह मानना है दोस्तों कि इस बार सीधा मार्स पर चलता है मेरे साब से ठीक है यह है सर प्लीज तो देखिए हमें जो भी स्ट्वेंट के रिस्पांसे मिले और आपने देखा ही होगा अगर आप हमारे और भी प्रीविस वीड सब्सक्राइब देखिए इस बार एक तो भी आजएगी आप देख रहा हूंगे कि सदन आपको कितना इंक्रीज देखने को मिला है अगर 27 जैन्वरी के मौर्णिंग सिफ्ट से अगर आप इस सिफ्ट को कंपेर करें तो आप 250 प्लस पर 99.9 अवब परसेंटाइल टार्गेट कर पाए और अभी आप देखिए यहां पर आप 21 नंबर का चेंज आप देख रहे हैं मतला अगर आपका अवफ 230 माक्स भी आ रहा है तो का आपका जो परसेंटाइल है ना इत विल बे अवफ द 99.9 परसेंटाइल तो मेरा मानना सर यह है कि इस सिफ्ट में अगर इस्टूरेंट्स का जो माक्स है वो रिलेटिवली कम है तो उन्हें पॉजिटिव साइड में ही रहना चाहिए और रहेंग दोस्तों परसेंटाइल से आती माक्स से नहीं आती है और प्लीज यार उनका पेपर 27 को हुए ना उनसे माक्स मत पूछना अधर्वाइस क्या होगा ना तुम डिप्रेशन में चले जाओगे है ना दिम डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा लिंक अवेलेबल है अगर आपको एक्जेक्ट अपने माक्स पर पता करना है कि आपकी कितनी परसेंटाइल आईगी तो प्लीज वहाँ पर चाहिए और अपनी सारी जो रेजिस्ट्रेशन डिटेल्स है लिंक एक बार पिन भी कर दीज हो रहा है तो आप लोग दोस्तों कुछ भी प्रीकंसेप्शन लेके मच जाहिए जो पिछले साल के ट्रेंड्स है उसी के साब से देखी इस वाली शिफ्ट के अंदर कुछ कुछ ऐसे थे जो आप उसका कुछ कर नहीं सकते है और मतलब जब हम लोग बहुत डिटेल में सोच अब मैं स्टुएंट से बनाकर कि बिल्कुल मत जाहिएगा कि आप कमिंग सिफ्ट में हो सकता है कि काफी मेजर चेंजिस देखने को मिलें लेकिन फिर भी अट दा एंड आउट टुए-टी-वाइशन यार अट-least 15 सवाल फिजिक्स में अभी इस तरीके के आ रहे हैं जो फॉर्मुला बेज्ट है अगर आप पेसेंस फुली इमोशन और फीलिंग्स को कंट्रोल में रख करके क्वेशन को प्रॉपर्ली पड़ेंगे ना तो वो 15 क्वेशन कहीं नहीं तो मेरा आप सभी से यही कहना है कि आर राउंड वन में आप उन क्वेशन को जरूर पिक करेक्ट बिल्कुल सब्सक्राइब अब कल मुलाकात होगी आप लोगों से लेट्स क्राकेट